आयूर्वेद अपनाए, स्वास्त अपनाए आयूर्वेद ही एक ऐसे चिकित से पदेती है, जो रोगों को जड़ समेत खत्म करती है अले ओ प्रेंस, यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्शन और फाइदे में हम आपका हादिक स्वागत करते हैं दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, स्लिम ध्रिम चिकनी कमर के चाह को करे पूरा प्रेंस, आज हम आपको पेट वक कमर को कम करने के जबर्दस नुस्खे बताएंगे इन नुस्खों को जानने के लिए देखते रहे हमारी ये वीडियो और हाँ अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्शन और फाइदे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको अब भी सबसे पहले सब्सक्राइब कर देजिए ताकि आपको समय समय पर हमारे हेल टिप्स मिलते रहें महीला तो खुब सूरती की प्रतीक मान ही जाती है और हर महीला का ख्वाब भी होता है कि उसी कमर और पेट आकरशक लगे कुछ महीलाओं कि ये मन्चस शफल हो जाती है और कुछ इसमें अस्फल भी हो जाती है अगरशक कमर और पेट ना होने का कारण अगरशक कमर और पेट की पिछे एक कारण होता है और वो है महीलाओं के शरीर में अपस्थित जीन्स अगर किसी महिला के शरीर में जीन्स धंक से काम नहीं कर रही है तो उस महिला का अगर्शक कमर और खुबसूरत पेट पाने का सपना एक सपना ही रह जाता है और बहुत ही मुश्किल से पूरा हो पाता है अगर्शक कमर और पेट पाने के उपाए आकर्शक कमर और खुबसुरत देट पाने की तमन्ना रखने वाली महिलाओं को रात में खाना खाने के बार सीथे बिस्तर पर नहीं जाना चाहिए खाना खाने के बार थोड़ी देर सैर करें इससे शरीर में कैलोरीज कम होंगी और सुबह उठकर मौनिंग वाक पर जरूर जाए अपने खान पान पर खास ध्यान दे तली हुई और बार की चीज़ों को खाने से बचना चाहिए यह आपके शरीर में कैलोरीज की मातरा को बढ़ा देते हैं जिससे फैट जमा होने लगता है अगर आपको चाह पीने का शौक है तो आप दिन चाहरे में ग्रीन, ब्लाक और लेमिन टी को शामिल करने यह सब आपके मुटापे को नियंतरिन रखते हैं और शरीर को भी चुछ दुरूस्त भी रखते हैं इसके लावा पानी में शेहट मिलाकर पीने से भी कमर बहुत चल्दी कम हो जाती है उपवास को सब्ता के डाइट का एक हिस्सा बना लें कम से कम एक दिन उपवास पर ज़रूर रहें या फिर एक दिन तरल पदार्तों पर रहें जौ और चने के आटे को मिला ले और इससे अपने खाने में शामिल करें साथी साथ आप पपीता की सेवन से भी अपने वज़न कम कर सकते हो यह वज़न कम करने में बहुत ही कारगार सिद होता है योग को हमारे शास्त्रों में एक अहम जगा दी गई है इसलिए योग को दिनचार्य का एक हिस्सा बना ले प्रति दिन सुबह सुर्य नमस्कार करें या पेट और कमर को कम करने में बहुत ही लापकारी से धोता है खाना छोड़ कभी भी कोई पतला नहीं हो सकता इसलिए कभी भी खाना ना छोड़ें सुबह का नाश्ता जरूर करें दोस्तों अगर आप यहां दिये गए नुपायों को अपनाते हैं तो आप भी अपना मुटापक कम करके आकर शक कमर और खुबसूरत बेट पा सकते हो इसलिए इनुपायों को अपनाएं और फायदा उठाएं दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि और भी जरूरत मन्द लोग इसका फायदा उठा सके ताकि अग्यो विडियो च।क्षिए ताकि अग्यो इच्छे ड़नाहएं झाल